हेलो एवरीवन वेल्कम तो मैं यूट्यूब चैनल फोरेंशिक विद प्रियंका मैं टोड़े टोपिक इस रिच काउंटिंग एड रिस्ट्रेसिंग सबसे पहले आज हम यह जा लेते हैं कि वाइट इस इंपोर्टेंट टू तू नो अबाउट रिच काउंट एड रिस्ट् टरिकेशं शिस्टम पढ़ते हैं तो उसमें फ्रींज को क्लासीफाई करने के लिए हमें रिचकाउंटिंग एड करनी होते हैं और जब ठीस को आपस में कमपेयर करते हैं जब अम फिंगर प्रिंगर परंटाल से उसाफिस मार्रोंच ऱ बाषि ड़रत गुंस पढ़ती है इ सो वट इस रिज काउंट, दा नंबर अफ रिज इस क्रॉसिंग और टचिंग, एन इमेजिनरी लाइन ड्रॉन बिट्वीन दा कोर, सॉरी, ड्रॉन बिट्वीन दा पॉइंट ओफ कोर एंड डिल्टा, ओफ अ लूप पैटर्न इस नोन अज रिज काउंट, जब हम एक लूप पैटर्न में, कोर और डिल्टा के बीच एक इमेजिनरी लाइन ड्रॉन करते हैं, तो उस इमेजिनरी लाइन को कितनी नंबर अफ रिज इस क्रॉस कर रही हैं, और टच कर रही हैं, उस नंबर को हम बोलते हैं, रिज काउंट, एन जो ये रिज काउंट के जो प्रॉसेस होत मदब what are the rules for ridge counting तो first rule है कि first locate the exact point of core and delta सबसे पहले जब अगर हमें correct ridge counting करनी है तो सबसे पहले हमें ये ज़रूरी है कि हम exact point of core and delta को locate कर दे exact core and delta को identify कर ले फिर उसके बाद core और delta को मिलाने वाली जो imaginary line है उसको उस imaginary line को कितनी rages touch कर रही है या फिर cross कर रही है उन सारी की सारी rages को हमें count करना पड़ता है count all the rages which touch or cross an imaginary line drawn between core and delta थर आता है the point of core और delta are not included in the ridge count और main बात ये याद रखनी होती है कि जो point of core and delta जो होते हैं वो उन्हें हम कभी भी ridge count में include नहीं करते हैं count only those rages which intervene और pass the imaginary line केवल हम उन ridges को count करते हैं जो कि imaginary line को pass करती हैं और intervene करती हैं next white space must intervene between delta and ridge count और जब हम delta से core की तरफ ridge count करते हैं तो जो सबसे पहली जो हम ridge count करेंगे तो उसके बीच में एक white space जरूर होना चाहिए चलते हैं next slide कर और जान लेते हैं numerical values of ridge case in ridge count कतब किस step की ridge को हम कौन सा number of value देंगे कौन सी numerical value देंगे ridge count में यह हम जान लेते हैं if the imaginary line passes through the enclosure अगर imaginary line जो हमने draw की है between core and delta अगर वो enclosure से pass होती है then the ridge count is 2 तब हम उसमें 2 ridge count करेंगे if the imaginary line touches the point of bifurcation और अगर core old delta के बीच में जो imaginary line ड्रॉं की है वो touch करती है point of bifurcation को bifurcation के point को bifurcation में जब एक ridge split हो जाती है two rages में and continue करती है as a two rages then उसको बोलते हैं bifurcation तब हम वहां पे ridge count two count करेंगे तब वहां पे ridge count कितना count करेंगे two in the case of short ridge अगर short ridge है या फिर long ridge है Iceland है dot ridge है या फिर कोई abrupt ridge ending है इस case में हम ridge count one one ridge count कब देंगे जब कोई short ridge है या फिर long ridge है Iceland है dot ridge है या फिर abrupt ridge ending है जब यह case है तब हम उसमें one ridge count count करेंगे तो चलिए चलते हैं देखो यह हमारा एक fingerprint pattern है कौन सा pattern है loop pattern ठीक आब इसमें this is point of core this point is core सबसे पहले हमारा रूल यह है कि सबसे पहले हम correct core and delta के point को identify करते हैं तो सबसे पहले देखो यह this point is core and this point is delta यहां से कि अब क्या करेंगे कि core और डेल्टा को मिलाने वाली जितनी भी जो imaginary line है उस line पर कितनी ridges touch कर रही है या फिर cross कर रही उनको क्या करेंगे हम count करेंगे तो चलिए count कर लेती है 1, 2, 3, 4, 5, 6 यह point है and closer का तो इसको हम एज़ा 2 count करेंगे तो 6, 7, 8, 9, 10 this is bifurcation it is also called ridge count 2, 10, 11, 12, 13 and 14 so ridge count is 14 यहां हम इस case में ridge count कितना है 14 कैसे अगर bifurcation का point है तो उसमें हम ridge count 2 देंगे end closer है तो 2 देंगे अगर long ridge, short ridge, dot ridge या फिर abrupt ridge ending इस case में हम क्या देंगे one ridge count देंगे same उसी इन ही rules को याद रखते हुए एक बार हम वापस से ridge count कर लेते हैं this is this is point of delta and this is point of core and अब यह imaginary line है जो कि हमने delta और core के बीच में draw की है तो ridge count करते हैं one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen and fourteen understand अब चलते हैं अपनी साइट पर और जान लेते हैं what is wrist tracing in this method the ridge is starting from the lower side of the left delta सबसे पहले हम यह जान लेते हैं कि हम loop pattern में ridge counting करते हैं एन वर्ल पैटर्ण में wrist tracing करते हैं तो वर्ल पैटर्ण में maximum two delta होते हैं ओके अब पढ़ते हैं in this method the ridge is starting from the lower side of left delta are traced left delta के lower side से जो raises start होती हैं हम वहां से करते हैं until they reach nearest to the right delta और कब तक करते हैं जब तक की वे right delta के nearest में नहीं पहुंचाते हैं इसमें क्या करते हैं left delta की जस्ट नीचे वाली रिस से हम risk tracing करना start करते हैं और यह tracing हम तब तक करते हैं जब तक की हम right delta तक नहीं पहुंचाते हैं by counting the number of intervening ranges between traced ranges and right delta the pattern are classified as अब जब हम डेल्टा एंड जो हमने risk trace करके जो हम right delta की side आए हैं वो एंड जहां पर हमने risk trace की है उन दोनों के बीच में कितनी risk count है इसके बेस पर हम patterns को classify करते हैं three parts में which is number one inner number second meeting and number third outer तो चलिए जान लेते हैं what is inner meeting and outer rule लेकिन उससे पहले हम जानेंगे की risk tracing के कुछ rules की risk tracing करने के rules क्या हैं तो there are three rules of correct risk tracing number first if the traced ridge ends after starting from left delta अगर हम जो ridge trace कर रहे हैं वो end हो जाती है after starting from left delta left left delta से start कर तो हमने कोई ridge trace की और अगर वो end हो जाएगी जैसे कि यहां इस case में देखो यह end हो गई तो हम उससे जस्ट नीचे की risk को trace करेंगे और आगे बढ़ेंगे trace करते हुए जैसे हम यहां से आगे बढ़ें यहां पर यह trace की हम कहां पहुँच गए जैस्ट नीचे पहुँच गए हम राइड डेल्टा के अब यहां पर हमारी tracing खतम हो गई खीक है ऐसे ही चलते है next second rule क्या है इस का left delta is a ridge dot अगर left delta एक dot की form में हो ridge dot की form में हो तब हम क्या करेंगे तब हम next lower ridge is traced उस case में हम next lower ridge को trace करेंगे और कब तक करेंगे जब तक की हम right delta तक नहीं पहुँच जाते जैसे इस image में पताया गया है this is left delta and this is right delta तो अब यह ridge dot है इस case में क्या करेंगे हम just नीचे वाली ridge से tracing करना start करेंगे और कब तब तक करेंगे जब तक की हम जब तक की हम right delta तक नहीं पहुँच जाते जैसे की देखो इस case में हमने यहां से tracing start की यह की यहां ridge end हो गया just इसके नीचे की की इसी तरह से हम further करते रहेंगे नमबर थर्ड रूल इस तर्ड ट्रेस रिज बाइफर केट अगर जो ट्रेस रिज है वो बाइफर केट हो जाती है तो उस case में हम कैसे tracing करेंगे हम उपर वाली को count करेंगे या नीचे वाली को तो अब बताते हैं अगर जो ट्रेस रिज है वो बाइफर केट हो जाती है तो इस case में हम लोवर ब्रांच को स्किंट हम जब म्रOoh और जाड़ यहां प्लिंग Carry 6 यहां प्लेंगे यहां प्लाइग protection हम से आंगे बढ़ेंगे सकते हुएं यहां यहां तक कि हमने यह यह फ़र्किट तो क्या करेंगे जस्थनीचे बढ़ें फिर नीचे वाली रिच्ल को पाहलेश मांगे temos कि यहां तक पहुंच गए यह अगेन बाई फर्केट हो गई फिर हम लोवर ब्रांच को कंसिडर्ट करेंगे और हम यहां इसको ट्रेश करते करते लोवर डिल्टा ला राइड डिल्टा के नीचे आ गए यह हैं हमारे कुछ रूज अब हम classification of world pattern on the basis of wrist tracing करेंगे हमने अभी बताया कि wrist tracing के base पर हमने world pattern को तीन टैप्स में classify किया है तो सक्से पहले पढ़ते हम इनर के बारे में वेंं दा ट्रेश्ड डिल्टा के ऊपर पुहंचाती है कहां पहुंजाती है राइट डेल्टा के ऊपर और अगर जो हमने ट्रेस की है उस रिज में और राइट डेल्टा के बीच में अगर तीन और तीन से ज़्यादा रेजेस हैं तो उस पैटन को हम इस इनर वल काउंट करेंगे कंसीडर करेंगे वापस से बता देती हूं वेन दा ट्रेस रिज पासे सबब दा राइट डेल्टा जब हम रिज को लेफ्ट डेल्टा से टोवाड राइट डेल्टा की तरफ ट्रेस कर रहे हैं और ट्रेस करते करते जो ट्रेसिंग हमारी रेज है वो हमारे राइट डेल्टा क के बीच में अगर तीन या तीन से ज़्यादा रेजिस आती हैं तो ऐसे पैटन को हम इस इनरवल पैटन काउंट करेंगे जैसे इस पिक्चर में देखते हैं हम यह दिस इस देल्टा और दिस इस राइड डेल्टा हमने क्या किया बाइफरकेशन केसम लोबर व्रांच को कंसीर करते हैं यहां से हमने इसको ट्रेस करना स्टार्ट किया हम आगे बढ़े आगे बढ़े आगे बढ़े इसको ट्रेस करते करते हम कहां पहुंच गए राइड डेल्टा जैसे कि दो यह राइड डेल्टा है यहां तक हम पहुंच गए जस्ट इसके सामने अब यह क्या है यह कहां चला गया उपर चला गया और देखो यह हमारी ट्रेसिंग रिज इस जेल्टा इसके बीच में कितनी रिज आ रहे हैं वन टू एंड त्री तो या तो ठी होनी चाहिए या थ्री से जादा होनी चाहिए तो ऐसे पेटर्ण को हम क्या बोलेंगे इनर बोलेंगे अब जानते मीटिंग के बारे में ये क्या कहना चाह रहा है ये कहना चाह रहा है कि अगर हम left delta से right delta तक tracing करेंगे और चाहे जो traced ridge है हमारी चाहे वो right delta के ऊपर चली जाए या right delta के नीचे आजाए बट traced ridge और delta के बीच में जो maximum number of ranges है वो 2 होंगी तो ऐसे pattern को हम कहेंगे meeting pattern जैसे in this pattern this is left delta and this is right delta हमने की tracing तो जस्त नीचे वाली branch को हमने consider किया trace की यह यहाँ पे end हो गई just lower branch trace करते करते हम आगे बढ़े यहाँ पे end हो गई जस्त नीचे वाली branch को consider करेंगे आगे बढ़ते हुए यहाँ पे end हो गई जस्त नीचे वाली consider की और आगे बढ़े यहाँ पहुँच गए हम यह यहाँ पे end हो गई जस्त नीचे वाली को consider किया आगे बढ़े यहां तक हम पहुंचे इस डिल्टा एंड इस इस अवर ट्रेस्ट इस रिच काउंट इस वन तो इस इस पैटर्न इस पैटर्न इस कंसीडर्ड आज मीटिंग वर्ल पैटर्न अब चलते हैं आउटर के बारे मैं जान लेते हैं वह तिस आउटर पैटर्ड वेन आउटर पैटर्न क्या होता है जब हम वर्ल पैटर्न को ट्रेस करते हैं लेफ्ट इल्टा से लेके टोवार राइट डेल्टा तक और अगर ट्रेस्ट रिच हमारी राइट डेल्टा के नीचे पहुंच जाती है और इस केस में अगर डेल्ट डेल्टा एंड ट्रेस्ट रिच के बीच में अगर तीन या तीन से जादा रिच आती हैं तो ऐसे पैटर्न को हम आउटर पैटर्न कहते हैं जैसे इन इस केस में इस आवर लेफ्ट डेल्टा एंड डिस आवर राइड डेल्टा वी डूइंग just lower branch this is end इसके नीचे वाली branch को हमने रैंच किया यहाँ पर end हो गई फिर इससे नीचे वाली ब्रांच पर आए यहाँ अंड हो गई और हमारा रूल क्या कहता है अगर थ्री और थ्री अगर मोर देन थ्री रिजिज आएंगी तो वह ऐसा पैटन क्या कहलाएगा आउटर सु इस आउटर पैटन हमें एक बार और बता देती हूं कि इनर मीटिंग और आउटर क्या होते हैं जब हम वर्ल पैटन को ट्रेस करेंगे लेफ डेल्टा तो टोवार राइट डेल्टा और हमारी अगर ट्रेस्ट रिज राइट डेल्टा के उपर चली जाती है और ट्रेस्ट रिज एंड राइट डेल्टा के बीच में अगर थ्री या मोर देन थ्री रिजिस आती हैं तो ऐसे पैटन को हम एस इनर वर्ल पैटन का नीचे आ जाती है और राइट डिल्टा एंड ट्रेसिंग रिज के बीच में अगर थ्री और मोर देन थ्री रिजिस तो ऐसे पैटन को आउटर पैटन कहेंगे एपन मिटिंग में क्या होता है जब हम व्ल पैटन को ट्रेज करते हैं लेस्स तेटा टू टो टो वाड राइट डिल्टा और अगर ट्रेसिंग और तो फॉनी number of races है या तो 2 होनी चाहिए या फिर 1 तो ऐसे केस में अग जो पैटन है उसको हम as a meeting pattern consider करेंगे that's all about the race counting and risk racing thank you if you like my video please like share and don't forget to subscribe the YouTube channel forensic with Priyanka and press the bell icon thank you so much